चुटकी? अन्य बाया? कैसी हो चुटकी? क्या कहा? चुटकी? क्यो दिदी? बड़ी मा के बेटे हैं इसकी शादी हो जाए, इसके बच्चे हो जाएं, फिर भी मेरे लिए छोटी बेंच चुटकी रहेगी ना तो अब समझा मैं कि तुम काँ हो? खुडिया कहा है? स्कूल जाने की तैयारी हो रही, अंदर चलिए, आए ना जर्द सुनो तो तुम्हारी सेहत बहुत ज्यादा गिर गई है, थोड़ा पोश्टिक आहा, खाया कुरूँ है लगता है बहुत दिनों के बाद अपनी बहन को देख रहे हो आपके शादी हो गई क्या, पहली वाली चल बसी, दूसरी करनी है करनी है इसी में उल्जावा हूँ अरे बेचारा, लगते है लिक्षा आ गया मेरी गुडिया इतनी बड़ी हो गई है, मेरी गुडिया तुम्हारा नाम किया है बेटा तुरगा, भिल्मत वाली, एक की रिक्षा आ गई बच्ची को समाल कर ले कर जाना समझ गया निकल गल्टी कर दिये उसने गल्टी ना करने के लिए था गल्टी करने के स्ट्रॉंग चाय पिता मलाई वाला दूद्ध पिता है रम मिला कर तो सुन चुटके पूरा शरीर दुख रहे मेरा जरा पानी गरम कर दे नहाना है मुझे इतने सालों से अनिल भाईया का आथा पता ही नहीं था शेकर तो इससे इतनी नफरत करते हैं कि गुस्ते से लाल पील इस संगीत की प्रोग्राम में पहला स्थान जिसे मिला है उसका नाम है दुर्गा जिसने सब का मनमोह लिया आज प्राइस रिस्ट्रिप्यूशन के लिए हमारे आज की माने नहीं आती थी आदर निये तामिल नाडु के ची सेकेटरी महेंद्र वर्मा जी की धरम पत्नी श्री मती विद्या लक्ष्मी जी कृप्या स्टेज पर आईए थेंक यू कुंग्राचुलेशन थेंक यू मैम बहुत सुरी दी तुम्हें यह गाना किसने सिखा पापा ने वो यहीं पर है कहां पर अभी तो यहीं पर थें ओ कोई बात नहीं अच्छे बाई बाई च्री लटा पापा यहीं देखो यह मुझे मिला है अग् अग्या यहीं नहीं को शुच्छा पिख्राइब रिख्राइब यहीं अग्यू पूड़ा और कचड़ा बिख्रा बड़ा इन्हें साफ करवा देती तरिफ खाना पका कर देना ही काफी नहीं होता आस पास की एरिया में साफ सफाई होगी तो लोगों को अच्छा लगेगा समझ गई हाँ इतनी बाहर का है कि यहां पोस्टर वगेरे मत लगवाब पर कोई मानता ही नहीं है वो केदार कहां चलागी लगता है कहीं बाहर गया है मम्मी ये दोनों मुझे मिले ओ मेरा बेटा बेरी गॉड जरा मेरे टावल दे देना मैं आने जा रहा हूँ अनिल भाईया आये है अनिल भाईया किसलिए आया है पता नहीं कह रहे थे जीजा जी ने बुलाया है जीजू ने कौन जीजू मुझे तो उसकी सूरत देखते ही चिड़ा आती है कोई पुलिस केस हुआ होगा या फिर पैसों की जरूरत होगी देखना दुरका बहुत ही नाराज है क्यों उसने आपको स्टेज से देखा और आप स्टेज पे गए नहीं मैं आचानक स्टेज पर कैसे चला जाता लोगों को बुरा लग सकता था तुम हमेशा अपने आपको इतना छोटा क्यों समझते हो शेखर इतना कॉम्प्लेक्स अच्छा न वो क्या है कि बच्ची को प्राइस देने के लिए आती थी बनकर जो वी आई पी आई थी वो हमारे गाओं की विद्या लक्ष्मी थी मेरे माता पिता की देहांत के बाद मैं उनी के घर पर पला बढ़ा हम दोनों एक ही क्लास में पड़ते थे हम दोनों सगे भाई बहन की तरह थे एक पाक रिष्टा था हमारे बीच मगर गाओं वालों ने इस रिष्टे को बदनाम किया तो हमत लगा ही हम पर और घर वालों बिद्या पर पाबंदिया लगाई, स्कूल जाना बंद करूया है, फिर हमें लगए यहाँ रहना ठीक नहीं, हम कहीं और चले गए, फिर मैं विद्या लक्ष्मी से कभी नहीं मिला, लेकिन आज मैंने उसे देखा, उसे देखते ही मैंने उसे फॉरल पैचान लिया, इसलिए म वहाँ नहीं गया मैंने तुमसे पूछा इसलिए तुम्हें बुरा लगाना हुआ हरे नहीं सबका खाना तेयार हो गया है नजर मत चुराइए ऐसा कुछ नहीं हो रहा है हर काम के लिए वक्त होता है समझें यह यह पराठा और चिकर अब लिए यह पराठा और रिख चिकर अब कर अब कर अब कर अब कर अब कर अब कर अब मेरे पैसे कितना हुआ तो रुपे केदार मेरे पस पांसों का नोट है चार सो रुपे वापस दे हैं एक दो तीन चार ठीक है जा अरे भाई साब भाड़ा और अटो का भाड़ा वह सो रुपे इसने पांसों दिया और चार सो तुने मुझे वापस दिया तो अब बागी क्या है चलिकर अब हिसाब बराबर हुआ ना फिर क्या बोलता है हिसाब नहीं आता क्या तुझे उसने पांच सो रुपे दिये चार सो रुपे मैंने वापस दिये बिल्कुल सही है यार बेकार में दिमाग खरब कर रहा है यह लिए अरे मालिक केदार कहां गया था तो वो क्या है कि भाई साब को घुमाने किया था तल से काम पर आने की जरूरत है ऐसा मत की जमाली मैं भूका मर जाओंगा समझा की जमाली तुरो तुम ठीक ठाक बात कर लेते हो इसलिए तुम्हें रखा हुआ लेकिन जरूरत की वक्त तुम मौजूद नहीं रहोगे तो तुमारे होने का फाइदा क् बड़ी मुश्किल से मैंने इस अब जमाया मुझे परेशान मत यह तो वही बात हुई कि नींद से उठा कर लाया और खाना भी नहीं दिये तो फिर मुझे बुलाई क्यों इसने बुलाया आप इने तो लिगी थी वह चिठी कौन सी चिठी वह चिठी यह लो पढ़कर जा यह चिठी मैंने नहीं लिखी और यह मेरे हैंड्राइटिंग नहीं मुझे किसी तरह के प्रोटेक्शन की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं तुम्हारी तरह किसी से लड़ाई जगड़े नहीं करता अब आगे है तो कुछ दिन रहने दीजे मालिक नाक पंच में के तिवहा इसलिए अपने प्रोटेक्शन के लिए गुंडे की जरूरत थी तभी मौसी जी से मुझे पता चला कि दीदी के परिवार में एक बहुत ही मजबूत गुंडा है जब अपने परिवार में इतना बड़ा गुंडा है तो बाहर से गुंडा हैर करने की क्या जरूरत थी इसलि जीजा जी मैं यहां कुछ दिन और रहूंगा हमें इस धाबे को और अच्छा बनाना है लेकिन ऐसे बुड़ियों को यहां से निकालना होगा चल चुट कौन है यहां बुड़ी तू कौन साजवान है बढ़ाया बुड़ी बोलने वाला आप आप पर चली आज कल के मर्दों स तरकर अंदर चुकसरीगाय आप अपने भाइसे को अपना मूब अपने उसली रूप दिखाऊंगा वेकार में बगभक करर रहा है अरे तिक है आपको अपने सि को एक भपड भी नहीं मा रहा है कि अ चली जी एह। गुडिया सो गई क्या सो गई बदमाश कहीं की पापा कहा है पापा को होटल बन करना है स्वामी को श्लोक सुमा कर सुला दिया और आज का हिसा पुरा करके टेबल पर रख दिया है अब मैं जाओ क्या रात को रिहर्सल है मालिक सुबाइ जल्दी आना देर मत करना जी खाने में क्या है अरे साब होटल तो बंद हो चुका है बाहर डीएसपी साब बैठे है ना मत बोल चपाथी और चिकन करी बना कर दे सकता हूं लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा हाँ चलेगा ज्यादा लेट मत करना राधा दो सोड़ा ले रहा हूं जी राधा जी ज़रा आटा लेकर आना सर खाना तयार है काम वाले सब चले गए हैं आप हैं इसलिए मैंने मैंने तुम्हें कहीं देखा है ये मेरी घरवाली ओ अरे जरा रुको तो न हम पहले भी एक दूसरे से मिले हैं तुम कहां की रहने वाली हो चितूर ओ चितूर चितूर गाओं की रहने वाली हो अब समझ में आया तुम वो पीपल के पास रहने वाले गंगाधर की बेटी हो न राधा तेरा बाप मर गया क्या तरब बहुत बढ़िया चल रहा होगा तेरा ये बिजनेस कितने साल से यहां सेटल हो? छे साल हो गैसे तेरे भाई अनिल के बारे में कोई ख़बर है क्या तुझे? नहीं तो जानती है भी वो कहां पर है? सरजीव, देखिए तेरे सामने से अच्चा वो फाईल मैंने अभी तक क्लोज नहीं किया तो उससे अगर उसी दिन अच्छी तरह से इंक्वारी कर ली होती तो वो फाईल क्लोज हो जाती इसनो, इसका बाप है न वो गंगाधर अपनी राईडनिती की पहुँच का इस्तेमाल करके केस को दवाने में काम्याब हो गया था सर जी, भागवान के लिए हमें परिशान मत कीजी क्या तू जानता है इसका खांदान कितना महान है पता हैस सर आप इसके भाई को पगड़ने के लिए इसके घरा कर इंको परिशान करते थे तभी हमारी शादी हुई थी सर आप हमें भी उसी तरह परेशान करेंगे तो उपर तक जाकर आपकी शिकायत करनी पड़ेगी पुलिस वालों से उलाशता है छोड़ूंगा नाई अनिल तुमें ये सब करने की क्या जरूद जीजू मैं तुम्हारी जगे होता ना तो ये पुलिस वाला इतनी देर जिन्दा नहीं रहता ए छुटकी तेरा ये पती तो औरतों से भी ज्यादा गया गुज़रा है अपने घर की इज़द भी ने बचा सकता ये तो वाकिए सरदर्थ हो क्या मानता हूँ अनिल ने हमारी फेवर की लेकिन अफसों से कि वो पुलिस से उलजा उसके लिए तुम क्यों रो रही हैं तुम जिंदगी में हमेशा आसु बहती ते आरी है हमारे परिवार में क्रिमिनल पैदा हो गये तो उसके हमारी क्या गलती जो हो가 देखा जाएगा परिशान मत हो क्वाधी प्जास में एकड़ी के हूं मुझ लिक हो पाँस किलो गीला नरील किलो पंदरम किलो चोली कलो कोनिक सीपरार ने मॉलकाई पाँस किलो पाँस किलो और और बोले क्या अरे गधे ये क्या लिखा तोने शेकर बच्ची कहीं नजर नहीं आ रही दिखाई नहीं दे रही पारो के साथ कहीं खेल रही होगी वो पारो के साथ नहीं है मैं देख कर आ रही हूँ कहां चली गई वो तो फिर कहां गई होगी उडिया तम्हाल के उतरना बिटा हम लोग घूमने के लिए गया थे जीजू गाड़ी बहुत अच्छी है लेकिन चाबी तो मेरे पास है बेना चाबी के गाड़ी स्टार्ट करने में माहिर हुआ इसका मतलब तुम गाड़ी उडाने का भी काम करते हैं तीन साल हो गए उस काम को छोड़े हैं मेरी गुडिया बहुत होश्यार है आप चुप क्यों हो जीजू गाली देना है तुदे दो अगर मैं पहले वाला अनिल होता तो गाड़ी लेकर कपका भाग गया होता तो गाड़ अच्टा की कहें है ऺई सवालो है या सच में कितना बढ़िया माल है सच में किटना बढ़िया माल ऐसे क्या होत्य का घ्रॉंड इडिली हो अश्यार बार जो ले गया तो ऑखराब था इस वर असा नहीं होना छाए छोटे पछले जो दिया था सब पिछले बार से इस बर पह ठीक है सब्सक्राइब इस बाजार में सारे बाहर के लोग हैं काम करने के लिए आते हैं और यहां के मालिक बन जाते हैं देखो यह मुल्क सभी का है कोई कहीं भी आ जा सकता और कारोबार कर सकता है बिल्कुल प्रिश प्रेटोर प्रम का मैनेजर तुई है ना जी आ कहिए आ काम करने वाली लड़की सासी मदा कर लिया तो गुंडों से पिटवाया मुझे समझा नहीं यह मामला उस समय कहा जब अनिल गाउं से आया था आप मेरे साले अनिल से पूछे अब पूछना नहीं है अनिल के साथ जो लफड़ा है अनिल के साथ ही खतम करना पड़ेगा कैसे तो देरी तॉप सुदागर जल्दी कर अच्छा तुम क्या देख रहे हो इनने लगी चुड़ाएंगे तो खोन खराब को सकता है उनके लफड़े को उनी को निपटने दो तुम लिस्ट में देखो क्या क्या है और क्या क्या नहीं है जो हां और जाता है जो एसको एसको आरे जीजू आप मुझे यहां के ले छोड़ कर जा रहे हैं मैंने आपकी विज़े से तो पंगा लिया मैंने किसी को पंगा करने को नहीं कहा था जिसने शुरू किया वही खतम करें तो अच्छा है यह तो साल भर का राशन लग रहा है यह हमारा चार दिन का राशन पानी है जाने और आने की गाड़ियां जब आती हैं तो हमारे धाबे में जगय नहीं मिलती और जब भी सिकंदर भाई की लौरी आती है ना तो फिर नाच गाना धमाल पूछो मत भाई झाल पूछो मत भाई झाल पूछो मत भाई इसको पथा यारी की यही निशानी है गन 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 चम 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 चल चल के मस्ती नाव दम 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 आदम मिल गए हम दनाचन जम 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 चम के चूमो गाउ है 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 बिन प्यार के है जीना सजा कर ले तू प्यार ले ले मजा चक ले तू आज मेरा नशा संग मेरे आज नच ले जरा ले ले प्यार का मजा कर ले तू भी हता आजा मुझको तू अंग लगा ले डण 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 राज्या पास मेरे आभी जा दिल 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 ने मेरा आप्या लुटा लुआ जा बाहों में आवी जा महफिल के रंग में रंग लो जरा देखो समा है यहाँ खुशियों भरा हाँ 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 दो जा में लोग करो फिट मामला देखो कमाल फिर होता है क्या हम सा यार कहां गुर गुर जार कहां दिलों की हम भी तो है राजा हाँ कन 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 चम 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 चल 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 के मस्ती नाव दम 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 दमा दम दम दल गये हम दना दम जम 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 के जुमों गाओ जीना उसी का जीना है ये घैरों की खातिर जो है जीया खुशियों को अपनी बांटे जो खैरों का घम भी जिसने लिया जिसमें सब की खुशी वो ही काम करो दिल न तोड़ो तुम की सी का बन मन जो भुचा है साथी वो ही करो जी लो यार तुम जी भरके चल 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 ते रहो राह में तुम नरको जीवन है लड़ाई तुम जीतो लो खत्तम लास्क पैग है दोनों आदियादी पैएंगे यह लो पहले तुम डखा रो है वो कौन है वो सिकंदर भाई और हमारे मालिक वो दोनों की दोस्ती भीना अजीव सी है हमारे मालिक गाउं की भाषा बोलते हैं और सिकंदर भाई मुंबाईया लेंग्वेज एक दूत्रे को समझने में टाइम लगता है इनका ऐसे ही चलता है दरसल इसे कहते हैं असली दोस्ती सिकंदर भाई भी शरीफ आदमी है वो पेचारे गाड़ी चलाते हैं अभवान इन दोनों की दोस्ती आईसे ही रखे है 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 हुडिया सो भी अहां कपकी सो गई खाना भी खा लिया अरे यह क्या कर दिया भई साले कहां कहां देखता है गाड़ी चल रहा है लिक्ता निए क्या अरे बात दिखने की नहीं है भाई साब गारी है रस्ते पर चलेगी तो कहीं न कहीं तो टक्रा भी सकती है था पर तुम इतना ज्यादा एकसाइटेड मत हो सब सॉल्व हो अनिल को बीच में जाना पड़ेगा जाना तो पड़े है इतना बड़ा गाड़ी रिवर्स हो रता तुमको दिखता नहीं क्या अंदियो गाड़ी का नमबर नोट करो और पुलीस को बलाओ जो दिन जेल में रहेंगे तो दिमाग ठेकाने आ जाएगा अरे भाई पुलीस की क् क्या हुआ है अनिल आज पास कोई हॉस्पिटल लेंगे तुने क्या करती है यहां के दस किलिमेटर दूर है तो यहां है एल्प करो जल्दी आप जल्दी जाने दो भाई तो आप मर्द हो अनिल तुम्हें बीच में आने की क्या ज़रूआ थी यह उन दोनों का प्रॉब्लम था आपस में सुल्जा लेते इसमें मैंने खलत क्या किया सिकंदर भाई मेरा नहीं आपका दोस्ता है कुछ भी हो पुलीस केस तो हो गई अगर वो मर गय मैंने नहीं देखा किया मैं हूँ उसका कवा मैं सच ही कहूंगा अरे कैसे इंसान हो आप आ जा रहा है पीने कहीं नहीं जा रहा मैं यह लफड़ा मैंने किया है ना तो मैं इसे खदम करके जाओंगा किदर सुनो जिए सिकंदर भाई को जाने के लिए को ज़रूरत पड़ी तो बुला ले लिए अच्छा जी सिकंदर भाई किया हुआ इंसान का जीना हराम करने के लिए तुम्हारे और कितने रिष्टदार है तुनिए तुन छुटकी अरे कौन से जंगल से पकड़ कर लाई है तुई से मर्द के नाम पर कलंख है मेरे प्यारे जीजु मैं यहां से जा रहा हूँ बरसों मैं जेल की हवा खा चुका हूँ अब मैं वहाँ जाकर और नहीं सरना चाहता मुझसे ज़रा भी प्यार है तो मेरा गुनाह तुम अपने सिर पर लेकर मेरा साथ दो तुम्हारी बच्ची को मैं अपनी बच्ची की तरह और तुम्हारी बीवी को अपनी सगी बेहन की तरह मानता हूँ तुम सभी लोग मेरे दिल में थे और हमेशा रहोगे पुलिस का लफ़ड़ा खत्म होने के बाद मैं वापस लोटाओंगा आपका साला अनिल वर्मा यह लोग तो फिर से आगे हैं जीजू जीजू क्या है कल राज जिसे मैंने मारा था फिर से आया है जल्दी आओ वो देखा वह ही है न जीजू वो मारा नहीं है अरे यह तो किसी और को भी साथ मेला है वो लोग यहां क्यों आयोंगे बदला लेने के लिए जिस तरीके से उंगली दिखा कर इशारा कर रहा था मतलब पुलिस में शिकायत नहीं किया वैसे यह लोग कभी भी हमला कर सकते हैं वोश्यार रहना होगा इनसे जीजू जीजू इरादा नेक है तारा इलजाम मेरे सर पे मलके खुद भागने की तैयारी में था अरे नहीं नहीं मैं तो आपको एपरिल फूल बना रहा था सच में वो भी सप्टेमबर में क्या हो रहे जी तुमारा भाई मेरी गर्दन फसाना चाहता है अरे तू सीरियस मत हो मैं मजाग कर रहा था जीजू से यह दुनिया गोल गोल है एच्छ है यह सब देखना मुझे बहुत अच्छा लगता है तुमने यह सब काम आता है आता तो है लेकिन गाय भैसूं की दुलत्ती से मुझे डर लगता है इसी की वज़े से मैं इस काम में हाथ नहीं डालता है हाई नाना जी नाना की प्यारी लाडली नाना जी ने अपनी लाडली के लिए तोफाल आया है यह लो जीजू सफेज चट मिलेगी अलबारी में ले लो जट मिली हाँ मिल गई दोती है क्या जीजू वह देगा वहां सुख रही अरे नाना जी आ गया केदार यह जीप में जो सामान है यह हमारे ही बाग के केले हैं इसे पका कर खाना पैर लागू मौसा जी तू यहां क्या कर रहा है काशी दर्शन के लिए जा रहा हूं मौसा जी काशी जा रहा है काशी से तो हमारा सदा के लिए रिष्टा जुड़ा है ना मौसी जी की अस्थियों को मैंने बहां विसर्जन करने के लिए सोच था लेकिन उस समय तो किसमत ही खराब थी मेरी क्या गुडिया केदार मैं सहता करूँ क्या यह जहां कब आया पूरा एक अफता हो गया मेरा लड़का इसी के सोहबत में रहकर भी गड़ गया है मौसा जी मैं पहले वाला अनिल नहीं रहा मुझे तेरी बातों पर विश्वास नहीं है मौसा जी एक धकाई थी आगे चलकर वालमी की बनाना उसी ने रामसिता की कहानी रामैड में लिखी की नहीं काली भी किसी से कुछ कम नहीं थे लेकिन जब दास बने तो कितने मशूर हुए वो तो उसी तरह मैं भी वो अनिल नहीं रहा कुमार अनिल हो गया हूँ सच में तु बहुत बदल गया है नहीं हाँ आप तो आपको विश्वास हो गया ना मौसा जी कि मैं वो पहले वाला अनिल बिल्कुल नहीं रहा हूँ इसके अंदर सच मुच ऐसा बदलावाया है क्या नाना जी आप यहां कुछ दिम रहकर ही जाएंगे न यहीं इरादा है यहां का हिसाब किताब देख कर ही जाओंगा नाग के शक्ति और नाग द्योंदा की मरी की चमक से ही इस गाओं को नाग पंचमी गाओं के नाम से जाना जानता है और आज नाग पंचमी का उत्सम है और इस खुशी के अउसर पर मैं आपके सामने प्रोग्राम करूँगा कुछ फिल्मी कलाकारों को आपके सामने पेश करता हूँ सबसे पहले मल्यालम के सुपरिस्टार मुहनलाल जी को आएए देखते हैं उनकी एक जला थेंक यू थेंक यू और अब हमारे फिल्म जगत के सुपरिस्टार आपके सामने प्रस्तुत हो रहे हैं मेगा इस्टार ममूटी अब देखिए उनकी एक जला किसी ने छूचा किया तो नो जिस्म रहेगा ना खोगी ने तो प्रस्तुत हो गांगा थेंक यू थेंक यू अब आ रहे हैं हमारे इंडस्ट्री के विराज केलाने वाले जैश्ट् थेंक यू थेंक यू अब आ रहे हैं हमारे फिल्म के कॉमेंडी स्टार्ट् मिस्टर जग्दीश आप देखें उनके जला जैजा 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 है हमने जिसको पीटा था हूँ आया है हमने हो देखो जान बचाने तो भागो यहां से अब आ रहे हैं सुल्तान सल्मार यहां से अबस्तों प्राट को प्राट झाल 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 इसे इस तरह क्यों मार रहे हैं आप लो जो भी प्रॉब्लम हैं आम बात्चीश से सुलजा सकते हैं कि अने रखो कि अभी तक आये क्यों नहीं कि फंक्शन को बीच में छोड़कर कहां चले गए थे हम लोग हम लोग चाय पीने गए थे तुम लोग बाहर क्यों खोड़ें छेखर कुछ न कुछ तो लफड़ा है सोचा तुम्हारे आने के बाद अंदर जाएंगे दर्वाजी की कड़ी टूटी हुई है लगता है कोई अं यहां रखा हुआ पैसा खयाब है पंप का पैसा था अब मैं सेट को क्या जवाब दूगा भरोसा हो गया ना घर में चोरी हुई है यह लो वहां से निकाल कर चाविल के डबे में रख दिये थे मैंने चावल के डिबे में चोर का बाप भी वाँ नहीं पहुश सकता क्या दिमाग पाया है चुटकी नहीं लगता है किसी ने घर की तलाशी ली सई है कुछ भी हो कल हमें पुलिस में कंप्लेंट निकवानी चाहिए सई है क्या किस लिए जब हमारा कुछ चोरी नहीं हुआ तो फ तीस दांट मिले हैं वरना मसूड़ा ही छिल जाता जीजु वो देखो पुलिस की गाड़ी आकर रुकी है देखो उनके इधर आने से पहले मैं भाग जाऊंगा तुमको भी साथ भागना है तो आ जाना तेरे साथ मैं क्यों भागू लो कर लो बाद कल हम दोनों के लफड़े में एक आदमी लुड़का था की नहीं क्या का हम लोग दोनों पुलिस अगड़ो असको वो किसलिए भागा पता नहीं सर भाग कर कहा गया मैं नहीं जानता सर पता नहीं है हम लोग सोच ही रहे थे आपके पास आकर कंप्लेन लिखवाने के लिए अ गंगाधर तुम यहां पर हो ओ अपनी बेटी का हाल चाल पुछने आये हो तो फिर वो का है लगता है एक बार फिर हमें मिलना पड़ेगा क्यों गंगाधर तुमारे बेटे के बारे में कोई खबर है नहीं अभी तुमने कहा था कि तुम्हें कोई कंप्लेंट लखवानी है कल रात को यहां पर एक चोर आया था सर रादेश्यम इनकी कंप्लेंट क्या है लिख लो मिला गया है वो तो भाग गया सब वो आये गा यहां नहीं सिधा पुलिस टेशन में आये गा है कि नहीं हम इसे उठाकर गाली में डालो तुम्हेरा गुना क्या है यह सब तुम्हें पुलिस टेशन में बता देंगे चलो पापा पापा तुम यही पर बैठो वेटी मैं छोड़ा कर लाता हूं मेरे ख्याल से इस नाम का कोई आदमी अरिश नहीं हुआ है डियेसपी साहब एंटी क्राइम एक्सकॉर्ट में होने को जैसे शायद एक केस वहां दर्जवा हुआ आप अपना क्रिम्ट्रेंड लिखवा दीजिए वैसे राजशेखर आपका दामाद है क्या हाँ सर शादी को कितने साल हुए नौ साल हो गये क्यों सर वैसे वो किसी क्रिम्नल केस में कभी कहीं फसा था क्या नहीं सर मेरे दामाद तो इतने सीधे हैं कि कभी एक चीटी को भी नहीं मारा ठीक है मैं इंगवरी करता हूँ अधा साब मैंने जो कुछ भी का वो सब सच है उन मुंबई वालों से लफड़ा मैंने नहीं किया अनिल ने किया था वो भी उसने जान बुझकर नहीं जजबात में अकर किया था तू सच कह रहा है मुंबई वालों से तरह कोई लेना देना मुंबई में कितने सालों तक था मैं मुंबई कभी नहीं किया सर पाकिस्तानी टेररिस्स से तुम्हारा क्या लेना देना है टेररिस्स से ये आप कैसे बातें कर रहे है तेरी तो मुंबई में रहता था ना टेररिस्स लोगों से तेरा संबन भी था अब ये सच्छा ही तेरे मुझे उगलवाऊंगा सर क्या है क्या है मुझे लगता है यह वो नहीं है जिसकी तलाश आपको है यह है वो फाइल जिससे हमने शहर से ढूंड निकाला है आप तहाएं तो देख सकते है यह राजा के खिलाब मुंबई पूल स्टेशन में दर्ज हुई फाइल है पूलिस रिकॉर्ड में 2005 नौवंबर 25 को राजा पूलिस एंकाउंटर में मारा जा चुका है पोस्ट मॉट्व रिपोर्ट में उसकी बॉड़ी से मिला था 30 बुलेट एक तम एक जैसे दो लोग, I can't believe this एनिवे, I want to talk to him रुके, कस्टिडी में कहीं कुछ हूच नीच हो गई तो कैसे पूस्टाच करना चाहिए, ये पूलिस से बहतर मैं जानता हूँ शाह, एहम शाह मैंने आपको पैचाना नहीं तुम मुझे इतनी जल्दी भूल नहीं सकती हो मैं आपको नहीं जानता एह, तुम मुझे जानता है और मैं तुझे खालेद खालेद अब मुश्किल है साथ लेकिन पूलिस हो, कानौन हो, गरीबों के लिए कहां खड़े होते हैं साथ धरा रुको, इस बात को अगर उपर ले जाने की कोशिश कीन है तो तु जिन्दा नहीं बचेगा, क्या समझा? मेरा किसी से कोई भैर नहीं है, मैं किस से शिकायद करूँगा? जॉर्ज, सर्थ, इसे इसके घर पर छोड़ दो पापा क्या हुआ जी? अरे, कुछ नहीं हुआ, पुलिस वालों को खलत फेमी हुई थी उन्हें पता चला कि मैं बेगुना हूँ तो मुझे यहां तक छोड़ने आए, है न सर? एक मिनटू किये सर, आप मेरे सगे बेटे के साथ ऐसा सलूग करते तो, शायद मैं बरदास्त कर लेता, क्यूंकि वो एक गुनहेगार है, उसके बदले में ही, भगवान ने मुझे शेखर जैसा शरीप दामाद दिया, इसने क्या गुनाह किया जो आप ले गए? गुडिया, तुम सोही क्यों नहीं? पापा डर लग रहा है, किस बात का डर बेटा? इससे पुलिस वाले आए तो, अब कभी पुलिस नहीं आएगी, तुम सोचा बेटा, तुम रो कर इसे आउड डर आ रही है, मैंने तुम से पहले ही कहा था कि मेरे पीछे भाग लो, मैं तो बच गया, समझ गया है, पुलिस की जात कैसी होती है? कौन है शेकर बेटा? अरे, मौसा आप गया नहीं? तुम अभी तक यहीं है, कल भाग यहां से, अरे रुगी है, बेटा, कांदान को बरबाद करने वाला आसूर है यह, ऐसा मैं नहीं क्या किया? तेरी संगत में रहकर मेरा बेटा बरबाद हो गया, उससे तेरा जी नहीं भ कुछ खाने पीनी के लिए बचा है तो देना बहुत जोर से भूख लगी है कर दोख लेक। ああ अप्रा ग्रा SCH ले लेख भाग। आयवater आयवे पूsta जो हम अंद है प्रभक्त पॉर्णी एकष्दुक्त आयवर sf collateral ओए व te invis limit लिए यहलिए यह भल्हुत फोडिए अम्हू हम अवस्टे scraps पोडिव आислू का रॉत फोडिए, बस्वे अवस ठेता खरेता Baptist कि अब लोग गाउं जा रहे हैं रेस्टरांट में आने के बाद शुरू करों यह तूटे-फूटे कांच का कुछ कर देगा कल सुबानाया मैनेजर चार्च ले लेगा ठीक है कि मुझे क्या करना है जीजू गाड़े निकाला हुआ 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 मेरे यहां आने से ही सब लफा हुआ कल रात वो लोग मारने ही आये थे जीजू तुम मुझे पुलिस के हवाले कर दो तुम सेफ हो जाओगी जेल में रहा तो मैं भी सेफ रहा हुआ बाबुजी मैं चलता हूँ कहां जा रहे हो हमारे सेट का कमिशनर से अच्छा रिष्टा है उन्होंने का कि वह बात करेंगे इसलिए मिलकर आथा जल्दी आजाना आजाओं जीजू तो जरूर आएंगे चुटकी पर मेरा कोई भरोसा नहीं कर दो कर दो कर दो प्रणव प्रप recre कर लो कि अलुक है डेंचा बेली लो को यह अमरे पिछे कुमारा अए नहीं कर बारी चला लाए कर दो उपको लेत करने दो और में उम्मार के वी और उम्मार कर दोडना हुआ है इन्होंने घर लिया हमे फिर भीन नहोंने आप अब देड़ है! धर्नमत सब्सक्राइब कि अपने आपको पीटी उसा समझ कर मेरे पीछे हो लो भार दो हुआ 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 इस यह राज़ तो लाट वाट ऑ॑ा टा आप हुआजा आप हुआजा आप लुम्हादी coun honesty ईंटाजां आप हुआजा चार आप हुआजा ा आप बहुआजा üzवें को रच Mississippi water Anda इंटा हुआजा आप हुआजा हुआजा SARAH आमा हुआजार से चल उडं़ पलगत, फच्स यर्चा ह guidance बटल मदट, पलगत, फठट यर्चा झी जाही जाहीस झी जाही जाल स्की भानन सब्सक्वारा झाल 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 तो तू मान ही गया कि तू राजा है? झाल झाल मैं ही आज झाल झाल अजा झाल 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 कॉल शॉप कॉल मेरे नेजर के सामने आए मुझे पंगा लेने का कोई शौक नहीं है आप जैसे लोगों से दूरी रहता हूं जानी जा इतना लेट हुआ तो मैंने समझा कि पैसे गए हाथ से मैं तेरे बाप की पैदाश नहीं हो बे तेरी तो उन लोगों ने हमें धोखा दिया पुलिस को पहले से खबर किया तहां वारे डील के बारे में पुलिस पहुंच गई थी वहां पे बाल बाल बचके आ रहा हूं मैं उस टेक्सी में मेरा बैग बदल गया यह जूट बोल रहा है बॉस बहुत अच्छा काम किया साब आप मेरी बैग लेकर आ गया ले देकर यही प्रापर्टी है मेरी इसमें क्या है तु जानता है कुछ भी हो मुझे क्या मतलब मैंने तो उसस चुआ तक नहीं काईए तो देख लीजी मेरी इमानदारी को देख कर उन लोगोंने मुझे अपने ग्रूप में शामिल कर लिया मैं बिना कुछ सोचे समझे, उनके साथ काम करने लगा राजा को दे तेरी जगे तो छिन गई चंद्रू, बोस को अब तुम्हारी जरुवत नहीं है, राजा बालाँ, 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 बालाँ भाई का जो ट्राइवर था सिकंदर, वो बाद में मेरा ट्राइवर बन गया उसी वक्त बंबई में बं धमाके हुए जिससे मेरा दिल तेहल गया त्री ब्लास डिस्टर्ब दा इंडियन सिटी ओफ मुंबई इस विस्पोर्ट में 35 लोग मारे गए हैं तकरीबन 70 लोग गंभी रूप से घायल हुए हैं इस विस्पोर्ट ने व्यावसाई को भ्योग और व्यापारियों को बुरी तरह से प्रभावित किया है नाशनल इंवेस्टिकेशन सर्वस फ्रम न्यू देली हास फेगद अब्लास अन कन्फिर्म भाई और आतंकवादियों के बीच साठ गाठ हैं ऐसा केस फाइल करने की तैयारी शुरू की गई एंकाउंटर स्पेशलिस दयाप आटिल अंटि टर्रिस्ट का चीफ बन कर नियुक्त हुआ जनता की सुरक्षा के लिए कलेक्टर महिंद्र वर्मा को नियुक्त किया गया सर इनके पीछे कौना ने ये पता करने के लिए उसको सिंदा पकड़ने पड़ेगे सर्थ रजा भाई मुमबई ब्लास्ट में चंद्रू भी जुड़ा हुआ था और उसकी आतंकवादियों से सांठ गाठ हैं ये बात मुझे सिकंदर भाई ने बताई तो मुझे यकीन नहीं हुआ आपार करने लिए जाते हैं दो हमनौना चाल चाल ब्लास्या रिर्ष हमनौन रिर्ष हमनौन इन प्रब्स्टर आपर यह जरी प्रेविस कर द्रेवा कर दोंग को। विद्धिया, इसलिए में अरे शेखर तुम, वह तो सुप्राइज, मैं कहां करती थी ना शेखर के बारे में, अलो, तर आपको चार्ज लेते होए टीवी में देखा तो मुझे बहुत अच्छा लगा, तुम यहां कहां रहते हो शेखर, मेरा छुटा सा बिजनस है, कॉन सा आप उस अंकल को जानती है, नाई, इस अंकल को जानती हो, नाई, यह मुम्मी के गाउवाले है, अपका नाम क्या है, अनु, शेखर कभी टाइम मिले तो हमारे घरा ना, ज़रूरा, यह लो, मेरा काल, तो हम चलते हैं, जी, सर, सर, आपके साथ कुछ सिक्यारिटी वगिर न जाती है, चलता हूँ, जेसे, वैसा जवाब नहीं मिला मुझे, राजा, चंद्रू के और हमारे धंदे में किसी से भी रिष्टे हो सकते हैं, तुम्हारा उससे कोई लेना देना नहीं है, तुम सिर्फ अपने काम से काम रखो, जस्ट माइन जा ओन बिजनस, अंडिस्टेंड, नया कलेक्टर, सारी दूप के साथ धोखा दढ़ी हुआ तो फिर, उस दिन सिकंदर भाई की बेटी की साल गिरा थी, तो मैं केक लेकर उनके घर चला गया, भाबी जी नमस्ते, सिकंदर भाई है, अंदर ही है, देखो राजा भाई आए है, एपी बर्स दे बेटा, ये केक आपके लिए, जब हम लोग आएंगे तब इसे काटेंगे, ओके, थांक यू अंकर, बिटा, बस हम यू गए और यू आ जाएंगे, फिर हम मिलकर से लिपरे सो रिसल, कलक्टर साब आपको मिलने चाहते हैं, मैं उनी से मिलने जा रहा हूँ, चलिए अपने गाड़ी में चलते हैं, आच्छा जी, मैं अभी आ रहा हूँ मा बेटी कहा जा रही है, हम शौपिंग के लिए जा रहे है, शौपिंग करने, अचा आप लोगे, मैं कलेकर साब से लिया है, नो, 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 नीनिद डेटेल औन इक रीपोर्ट में रिरजार को इंधार में जुल है ट्लिज度स्यों गना इखे सहर घरेठेड है तुम खायर समें परिखेगल । आह प्रिखक्राइड ठोल स्धारीज़ करो कृए किता तुम्हारे बारे में मुझे विद्या ने जतना बताया था, मैं उतना ही जानता हूँ, अफकोर्स, एक हद तक में तुम्हारा रिस्पेक्ट भी करता हूँ, वो कहती है, छोटी उमर में ही शेकर मुंबई आ गया था, यहां आकर उसने पढ़ाई लिखाए की और बहुत तुम्हारे बारे में उससे ज्यादा नहीं मालम, राजा इस वक्त मेरी कस्टडी में है, और वाजय तुम्हें तो पता ही होगी न राजा, कम, लुक मी राजा, मुंबई पॉलेटिन सिटी के चार आइडियल स्पॉर्ट का नजारा तुम इस वक्त देख रहे हो, हमें तुम्हें से किसी एक जगह पर ब्लास्ट होने वाला है, टेल मी देट, तुम लोगों ने कहा बम फिट का रखा है, बम? मैंने कोई बम नहीं लगा है, राजा तुम इतने गरीब लोगों की जान के साथ क्यों खेलते हो, क्या चाहिए तुम्हें, पैसा? सर, मैं कुछ नही जो भी करना है, जल्दी करना है, मटेल, उसे लेके आओ, तिवारी, इसी ने वो बम बनाया है, इसी ने फोन किया है, और इसी ने तुम्हारे हाथों में भी दिया है, अब साब साब बताओ, वो चम के लिए कागज में लिटा पैकेट तुमने कहा छुपा कर रखा है? वहाँ, सिकंदर भाई के घर पर भॉम रखा गया है, माई गॉड़ सर, वो आतंकवादी कहां रहते हैं वो जगे, मैं जानता हूँ कहां वो जानता है, मैं पर भाई अनाता है, कुमनानका गुमना पॉम्हाँ तर पष thumbnail पॉम्हाँ यह पाई जए ऐस। नवानन्हाँ सबस्बस्टर गोग्ड़ अपने आपको सब पोलिस के हवाले कर दो और ना जब के सब मारे जाओगे Everyone, check position You are surrounded by the police, don't try to escape, we will shoot Hello, turn back What? तुम्हारे पीछे वाली बेल्डिंग पर नजर कुमा कर देखो नो, मेरी बच्ची को कुछ मत करना हमें बच्च कर निकलने के लिए गारी चाहिए पुलिसी आज चाल चलोगे तो तुम्हारी बेटी की खौपडी खोल दूगा Don't shoot Come on, quick I do, I do I'll orange whatever you want Don't move I'll be the only one मेरी बच्ची मुझे चाहिए बच्ची को वापस लिआओ मैं हाँ चोड़ती हूं, तुम्हारे साहं मैं मैं पुलिस कस्टड़ी में है मैं मैं कुछ नहीं कर सकते Please लिए लिए आर प्रफ्क प्राइस लिए अप्राइस कर दो कर दो कर दो कर दो डैटी बेटी मेरी बच्ची को पिसमा चनल बेटी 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 बूव बूब बग बूब नू दस लधिए। दारी कि र III आखर डूह थत्ति रbuका सम्टार्ण। इसाद डिंद परेच lag कि तरीं आखके प्लिस न आखके आखके दान तरीं पुली कि अगले कि तरीं είता है हुए कि आखके वोल्सी केम्भाइ मेलार थे अध नाख़ें है पुलिस के पुलिस रिकॉर्ड में कल जो पुलिस एंकाउंटर हुआ था उसमें राजा मारा गया और चंद्रू बश्ट निकला लेकिन मरने वाला आदमी राजा नहीं बलकि चंद्रू है ये बास सिर्फ हम जानते हैं यू समझो कि बच्ची की जान बचाने के लिए ये एक ऐसान है लेकिन एक बात तुम दोबारा कभी भी यहां दिखाई मत देना शेखर कभी मुंबई में आया ही नहीं अपना गाँ छोड़कर वो कहीं नहीं गया ये बात ये फैल है उस दिन चंद्रू का नाम दे कर मुझे फरार करवा दिया गया वहां से मैं चंद्रू के घरवानों से मिलने गया उसके बाद चंद्रू की बहन राधा मेरी घरवाली बन गई चंद्रू और मेरे बीच क्या हुआ ये बात ना राधा को पता थी और ना ही उसके घरवालों इस डॉन का नाम तो मैंने सिर्फ सुना था आज पहली बार अपनी आँखों से सामनी देख रहा हूं अगर भूल से भी मेरे मुझ से कुछ अनाप शनाप निकला हो तो आप उसे दिल से मत लगाना मुझे माफ कर देना मैं कौन हूँ ये बात सिर्फ तुम्हें पता है और किसी को पताना चले अलो राजा पहचान ही गए होगे के मैं वंशी बोल ला हूँ कृष्णा वंशी तुम ही वो राजा हो ना ये साबित करने के लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ी तुमसे एक छोटा सा काम है और तुम्हें आना होगा मेरे पास मैं कभी नहीं आऊंगा बीवी, बच्चे, फैमली ये सब छोड़कर तो तुम्हारा आना बहुत मुश्किल होगा ना वैसे इस बोच को कम करने के लिए मैं तुम्हारी मदद कर साकता हूँ तुम्हारी ससराल के सामने खेती वाली जमीन है उधर 40 आदमी काम कर रहे हैं जिन में कुछ बिहारी हैं, कुछ बंगाली और उन में चार मेरे आदमी है जिस तरह सिकंदर की फैमली को बरबाद गिया था ना तेरी फैमली को भी कर दूँगा चला, क्या हुआ? हमारे आदमियों में चार लोग उनके हैं अरे? राधा राधा वो लोग मार्केट गये हैं मार्केट गये हैं इसका कितना शेकर तुम का बाए बस अभी अभी कमीशनर से मिलने गये थे ना क्या हुआ उनकी तरफ से अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है अच्छा यह जाहिए? यह जाहिए? ले लो नहीं अच्छा जीचा जी अपने दोस्ते में ले गए हैं मम्मी अपको बता दोगा ठीक अपको झाल ऑज गो जीचा की जाचा जाचा की जाचा जाचा की जाचा यह भाला लो बणार लेलो जो चाहिए लेलो ठीके श्रेइट है मंपी हां राचा जी लाचा जूच है कि अच्छा वहां क्या हुआ है नोटी मोटी लड़ाई होगी चलो किसने की उससे हमें क्या लेना देना चलो घर चलते हैं कि कोच्छी में कितने दिनों तक रहना है शेकर नया पंप है उसे सेट करने के लिए मुझे खुद रुपना पड़ेगा सब सेट होते ही आ जाओगा चलो बाई गुडिया बाई पापा कि वंशी ने मुझे कहा कि हमारे आदमियों में तीन चार आदमियों उसके मिले हुए मेरे आने तक इन लोगों की सुरक्षा की जिम्मेदारी तुम्हारे सर इनके शरीर पर खरोज डालने से पहले उन्हें मुझे मारना होगा ज्यादा बातें मत करो क्या जीजू आपको मॉंबाइ राचा की बाचा राचा की बाचा लाचा की बैचा बोस के सामने कैसे बढ़ते हैं शायद भूल गया जल्दी बताईए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ दस साल पहले तुमार तुमारे दोस महिंदर वर्मा ने मेरे धंदों के साथ साथ मेरी पूरी फैमिली को खत्म कर दिया था याद है मुझे तुम से उसका पुराना हिसाब सूच समी चुकाना है बीते हुए दस साल हम लोग जेल में सिर्फ यही उमीद लेकर सड़ते रहे कलेक्टर से बदला चुकाना है यही हमारा मकसद है आज कल कलेक्टर बहुत उची मुकाम पे है वो इस वक्त तमिल लाडू में चीफ सेकर्टरी है अपनी बच्ची की शादी की तैयारी के लिए एक मेहने के लिए कोयमतूर आया है सेंट्रल मिनिस्ट्री से अच्छे तालुकात होने को वज़े से उसको मिल्ट्री प्रोडक्शन मिला है उसको जान से मारना है एक प्रोफेशनल किलर जो काम नहीं कर सकता इसलिए काम तुम को करना है तुम दुनों में पूराना रेलेशन होनी को जैसे तुम्हार लिए बहुत आसा तुम लोगों के इस वक्त दो ही दुश्मन है एक मैं दूसरा चीफ सेकर्टरी मेरे हाथों चीफ सेकर्टरी को मरवाओगे और उनकी सिक्योरिटी फोर्स के हाथों मुझे मरवाओगे ब्रिलियंड केम वहां से बचके निकलना तुम्हारा जिम्मा होगा अगर मैंने नहीं किया तो तू करेगा क्योंकि तुम अपने परिवार से बहुत प्यार कर दे अलेद गन उठाए हुए बरसो गुजर गे प्रैक्टिस किये भी न तू सही निशाना नहीं लेगा से इंडियन मिलिटरी की वहां पर सिक्योरिटी है चीफ सेक्रिटरी जिसके स्टाउस में ठहरे हैं वहां पर कोई हथियार लेकर नहीं जा सकता मैं खड़े-खड़े अरेस्ट हो जाऊंगे यह हथियार मुझे चाहिए उसका इंतजा में खुद करूँगा लेकिन एक बात याद रखना अगर मेरे परिवार को कुछ हुआ तो मौत के मूँ में चीफ सेक्रिटरी नहीं जाएगा जाए बाद राजा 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 है 10 साल के बाद राजार राजा है once a king is always a king sir yes a man has come to see you but he has not taken any appointment sir तुकिए यहाद से रूप और आप से अब ऑप जो है सर वी इस तपरसंव राजया आइणों अड्यों एड़ि में विडिया अजके लादी यहाद नहीं है वो कल में विडिया जरा यहाँ ओ वाँ वाँ आपने मुझे पैचान लिया बिल्कुल तुम ही कैसे बूल सकता हूँ उम्मीद नहीं थी कि तुमसे दोबारा मिलूँगा दस साल का लंबा समय पेद गया वैसे तुम काफी बदल गए हो हाँ विद्या बच्ची को बलाओ जी बेटी यह तो जैसे सर्प्राइज हो गया यहां तक कैसे पहुंचे तुम यहां एक बिजनस के सिरसले में आया था तब पता चला कि आप यहां है इसलिए सोचा आप से मिलता चलो आओ आओ इसे पहचाना क्या आपकी बेटी है बेटी त हम किसी के करददार हैं तो वो तुम हो ऐसे बात मत कीजे ज़र में है सर्ट तो यह है कि मैं आपका करददार हूँ गलत रास्ते से हटा कर मुझे सही रास्ते पर लाकर एक नई जिंदिगी ती है एस सर आपने आज मेरा परिवार है पत्नी है बेटी है वो लोग कहा पर है गाउ मेहसर, गरीब परिवार की लड़की है, मेरे आतीत के बारे में उसे कुछ नहीं बता। कभी बताना भी मत, वो एक गुजरा हुआ चैप्टर है, बच्ची के इंगेजमेंट तक तुम यहीं रहोगे न, रहना ही पड़ेगा। ठीक है, मैं जाकर उनको लिया आता हूँ, तुम्हें जाने की जरूवत नहीं है, तुम्हारे घर के पास कौन सा पुलिस टेशन है, पुलिस उन्हें यहां तक सही सलामत ले आएगी। चितूर पुलिस टेशन, वहां के डियेसपी को मेरा घर पता है। अरे, मौसा, मौसा जी भागो, पुलिस, पुलिस आ रही है, पुलिस? चुटके पुलिस? अरेल भाया, शेखर का फोन आया था, कुच्ची से? नई, को यम बटूर से, शेखर के दोस्ट चीफ सेक्रेटरी हैं, और उनके घर हमें तुरन पहुचने के लिए कहां है? कुलिस तो यहीं आ रही है, हमें ले जाने के लिए? हमें ने जाने के लिए वह सब मैं बाद में बताओंगी पहले तुम तयार हो जाओ मैं जाकर आते हूं नाना जी 그것ा करते हैं अचरबाद लो वह कि यदि या ज़ल्दी आ जाना मौसा जी मैं चलने के लिए तयार हूं कैसे हैं सर अगर आपको एतराज ना हो तो मैं जीप में बैठ जाओं राजा चीफ सेकरेटरी को कैसे जानता है मेरे जीजू और चीफ सेक्रेटरी ने एक साथ हाईस के तियारी की थी मेरे जीजू तो हार गए लेकिन वो जीट कहे ठीक है जा बेढ़ जा जी बिलकुल इधर बेढ़ जा नहीं आगे बेढ़ूंगा परवाले यहां तक तो तुम्हारी बयास से जान बची होई है आगे भी रक्षा करना है इसका बाग लो? सर्व गादी में बाग सर्व फ्लीस गेट हम इंच गेट हम पापा नमस्ति गुडिया तुम जानती हूं यह लोग कौन है पापा यांकी हमाय स्कूर में चीफ गिस्ट बनकर आई थी ओ दुर्गा बहुत ही प्यारी बच्ची बहुत अच्छा गाना गाती है चलिए अंदर चलकर बैठते हैं जी आए काभू मेरा ओं एक्स्कूस में धीस्प प्लोज पाफटन इस वेइटिंग व्यू वड़ित्ग nawu दो अग्स्कूस में दीवेस्प पावलोस पौतिन इस वेइटिंग व्यूण इस बूर्या वाब्यां तुम सुर्ण मूर फैमा । श्यूण। और मैंने गलस फहमी में पुरानी बातों को भूल जाए ना ये बात मैं नहीं जानता क्या बड़े ओफिसर आपसे जो कहेंगे आपको करना ही पड़ेगा वैसे आप मुझे नहीं जानते थे मैं सारी बातें अपने दिल में दबा कर रखता था कुछ भी नहीं बोलता आउसर म मिलेंगे बहुत चाहिए राजा बोल रहां यह तेल मी राजा तू सुरक्षित भाहार निकल गया है क्या सिर्व मैं ही नहीं मेरी बीवी मेरी बच्ची सब सुरक्षित है क्या सोचा तुमने तुम्हारे डर से मैं काम करूंगा क्या भाई यहां उसे मारने नहीं बचाने के लिए आया हूँ तुम्हारे या तुम्हारे चम्चों का साया तक उस आदमी के करीब भटकने तक नहीं दूगा मिस्टर कृष्णा वमशे जॉन टाइगर पैसे के लिए कुछ भी करेगा वो इस वक्त होटल ली मेरेडिन में है केश इस मेहन्दर वर्मा थे वाढर भुश्छ करें गए तुम्हेदर नहीं करने तुम्हें दुम्हारे करेंज है इस मैहन्डर वर्मा रभुश्या है वाए दॉन मेहला है के अ बाट यह लोगे वादाव करो को ओढ़ए पैसक अन्दर्वार भाई मॉंबई से एक इंफरमेशन है चीफ सेकरेटरी को मानने के लिए वन्शी और शाह ने मिलकर एक प्रोफेशनल किलर को सुपारी दी है उसका नाम है जॉन टाइगर काफी खतरनाक है लो सो सगाई के फांक्शन पर ज़रा केरफू ड्रेन मुझे बार का पूरा फूटज दिखाओ स्लो करना, स्लो करना इसे अच्छी तरह चेक कर लेना ठीक है यावशी का क्या वाता यावशी का क्या वाता यावशी का यावशी कार यावशी तब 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 अच्छा के लाचा। क्वाथ है शेखर। वुछ नहीं सर। गुड़नाइट। आप तो बड़े कमाल के निकले जीजु। यह सफाही दिखाई आपने। गवा काउन है। मैं.... मैं नहीं हूँ। राजा, मैं आपको यह खुशकबरी देना चाहता हूँ तुम लोगों का भीजावा इंटरनेशनल प्रोफेशनल खेला जॉन टाइगर अभी दस मिनिट पहले चीफ सेक्रेटरी के गैस्टाउस के पास मारा गया उसके मृत शरीर को गैस्टाउस के ड्रेनेज में बहा दिया यहां से ठीक पाच किलोमेटर साउट साइड जाएंगे वहाँ पर एक ड्रेनेज ब्लॉक है बॉड़ी चाहिए तो वहां से कलेक्ट करने जीजू आप सच में राजा है राजाओं के राजा है आपकी घड़ी हां हां से येस यह फाइल में साइन करना तो मैं तो भूली गया था बताव कहां करना मंदिर बंध होने से पहले मुझे वहां पॉश्चना है सर कहां जा रहे है पुल देवता के मंदिर में वो कहा है शहर के बाहर 25 किलमेटर के दूरी पर इनके साथ सिक्योरिटी नहीं है पुलिस टेशन को इंफर्म किया नहीं मंदिर जाते समय कौन से सिक्योरिटी नहीं सर ऐसी बात मत कीजिए दुश्मन बहुत है मेरा कौन दुश् अज्या चलता हूं मैं भी आपके साथ चलता हूं मंदिर हुआ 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 ने अर्व जाया हुआ हुआ आज आज और आज अ बच्छपन में जब मैंने होस सम्हाला था ना, मेरी मा मुझे यहां लाया करती थी तब किसी पंडित ने मेरी मा को बताया था कि मैं पूरे सौ साल जिऊंगा, अब भी मुझे ये बात याद आती है अगवान का नाम आते ही सबसे पहले कुल देउता की याद आती है उस दिन जब मेरी बेटी की जान मुसीबत में थी, तब भी मैंने स्कूल देउता की ही प्रार्थना की थी अब मेरी बेटी की शादी है, तो मैं सोचता हूँ उसका प्रोग्राम भी यहीं पर करवाओ यहाँ पर? लेकिन यह जगे सुरक्षित नहीं है ऐसा क्यों कह रहे हो? यहाँ कोई मुझे गोली मार देगा क्या? मैंने अपनी जिन्दगी में आज तक कभी किसी के साथ नाइनसाफ ही नहीं किये अगर किसी को कोई तकलीप पहुँची भी है, तो वो सरकारी कामकाश से सरकार हमें हुक्म देती है, हम तो हुक्म की तामिल करते हैं सही है भगवान की दया से मेरी जिन्दगी में कोई कमी है, तो वो है दुश्मनों की आजिकंदर भाई क्रिश्न वन्शी कोई मतूर पहुँच गया है होटल सिटी पाक में ठहरा हुआ है भाई कोई बहुत बड़ी गड़बड लग रही है पना वो खुद यहां नहीं आता अपना ख्याल रखना टेक है राधा राधा वो सब बाहर चला गया बाहर कहा वो लोग तो शोपिंग करने के लिए गया है है इधर यह देखो अधर जीजु का फोन हाँ जीजु का तुम लोग हम लोग इस वक्त मॉल में हैं वह जरा भी अकल है के नि मैंने कितनी बार समझाया है विए ना मतलब बहार मत जाना समझते ही नहीं तुम लोग मैं साथ में आया हूं ना जीजु आप टेंशन मतलो मैं सब को सही सलामत घर जीजु आया हूं गा तुम लोग मैं रुको लापस आया हूं जी आवाज निकाला तो कोली मार दूँगा सिर्फ तुम कोई नहीं तुमारे साथ जो आये हैं ना उनको भी उड़ा दूँगा चुप चाप चल उधर देख चल राजा को फोन कर अनिल बोरो जीजु यहां लफड़ा हो गया इन लोगों ने हमें कवर कर लिया है आवें बचा लो जीजु क्रिशना वंशी सर मेरे परिवार को कुछ मत करना सर वो मेरे लिए सब कुछ है आपके लिए मैं कुछ भी करूंगा तेरी फैमली को तो मैं छोड़ी दूंगा लेकिन उससे पहले मुझे तेरे चीफ सेकरेटरी की जान चाहिए वो इस वद गेस्षा उसमें अकेला ही है ना वक्त बहुत कम है तेरी कुछ में वोड़ी दूंगा झाल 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 अरे तुम अचानक कहां चले गए थे क्या बात है शिकर जब मैंने आपसे कहा कि आपके दुश्मन है तो आपने यकिन नहीं किया क्रिश्ना वंसी और उसके साथ ही उने जेल से निकलने के बाद आपको मारने के लिए मुझे चुना मैं यहां आपसे मिलने नहीं आया बलकि मारने आया मेरे बीवी बच्चों को मारते का यह धमकी देकर आपको मारने के जिम्मेदारी मुझे सौपी है सर्मेरे बीवी बच्चे यहां सुरक्षित रहेंगे यही सोचकर आपको बचाने का इरादा किया लेकिन अभी मेरे बीवी बच्चे आपके बीवी बच्चे उन लोगों की कस्टडी में मैं कुछ नहीं कर सकता खून खराबे की जिन्दगी से है आपने मुझे बाहर निकल एक नई सिंदगी ती आज मेरा परिवार है सिर्फ आपकी बच्चे से मैं किसको बचा हूँ अपनी जान से ज्यादा चाने वाले परिवार को या फिर आपको जो मेरे लिए भगवान समाने आप ही बताईए सिर्फ मैं क्या करो जैसे तू अपने परिवार को जान से ज्यादा चाहता है वैसे ही मैं तुम्हें चाहता हूँ उन्हें फोन करके कहो मुझे जिन्दा उनके हवाले कर रहे हो और वो मुझे मारे क्या चीज सिक्रेट्री मारा गया नहीं मैं उन्हें मार नहीं सकता आप जगे बताईए मैं उन्हें बहां लेकर आता हूँ ठीक है शाह तुझे फोन करेगा ओके यह रपोट के पास सेंट्रल बिल्डिंग के बैक साइड में पुरान एक ब्रिटिश क्लब है चीप सिक्रेट्री को वहां लेकर आओ क्रिश्नवमसी एक घंटे में वहां पहुंचाएगा चीप सिक्रेट्री को लेकर पहुंचले में तुम्हें 45 मिल्ट लगेगे ज्यादा चलाकी करने के कोशिश मत करना किया तो तू जानता है तेरे पूरे खांदान को हम लेकर जाएगे समझा पूरे जानता है जाएगे ज़ गया लगे जाएगे जाएगे क्रे जाएगे जाएगे झाल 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 सत्या वंसी साब को फोन लगाओ वो आने वाले थे अभी तक क्यों नहीं आये झाल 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 तामोग लूँ